गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं प्रीति, आप लोग की हिंदी की टीचर। आज मैं आप लोगों को कोर्स बुक का पाठ तीन Miyaun-Miyaun कविता पढ़ाऊंगी।
इस पाठ का शीर्षक है Miyaun-Miyaun.
सोई सोई एक रात में, एक रात में सोई सोई, रोई एका एक बिलख कर, एका एक बिलख कर रोई। देखिए, इस कविता में कवि ने एक छोटी बच्ची के मन में एक चूहिया के प्रति डर का वर्णन किया है। देखिए, सोई सोई एक रात में, एक रात में लड़की सोई है, ठीक है, और वो अचानक जोर जोर से रोने लगी। रोते क्यों ना मुझे नाक पर, मुझे नाक की एक नोक पर।
देखिए, जो लड़की है बोल रही है कि रोती क्यों ना,
तो वो क्यों ना रोती, क्योंकि उसकी नाक की एक नोक पर काट गई थी चूहिया चूटी, चूहिया काट गई चूटी भर। चूहिया जो थी उससे नाक की एक नोक पर चूटी काट गई थी। सचमुच बहुत डरी चूहिया से, चूहिया से सच बहुत डरी मैं। देखिए, जो लड़की है,
ये जो लड़की है बोल रही है कि सचमुच मैं
चूहिया से बहुत ज़्यादा डर गई थी। मैं इतना ज़्यादा डर गई थी कि खड़ी देखकर चूहिया को मैं लगी कांपने घड़ी घड़ी मैं। उसने जब चूहिया को देखा तो वो कांपने लगी। घड़ी घड़ी का अर्थ होता है एक एक क्षण, वो एक एक क्षण कांपने लगी। सूझा तभी बहाना मुझको, मुझको सूझा एक बहाना।
इसके दिमाग में तभी एक बहाना सूझा कि देखिए, इस लड़की के दिमाग में एक तभी बहाना सूझा,
जरा डराना चूहिया को भी, चूहिया को भी जरा डराना। उसने सोचा कि मैं भी इस चूहिया को डराऊं। उसके दिमाग में एक आइडिया आया कि मैं भी चूहिया को डराऊं। कैसे भला डराऊं उसको, कैसे उसको भला डराऊं। बोली है कि मैं उसको कैसे डराऊं। धीरे से मैं बोली Miyaun-Miyaun Miyaun Miyaun. तो वो कैसे चूहिया को डराई है, बिल्ली की आवाज़ निकालकर Miyaun-Miyaun बोलकर।
देखिए,
सोई सोई एक रात में, एक रात में सोई सोई,
रोई एका
एक बिलखकर, एका एक
बिलखकर रोई। एका एक का अर्थ होता है अचानक, बिलखकर का अर्थ होता है
जोर जोर से रोना। तो देखिए, इस कविता में एक लड़की है जो रात में सोई है और सोई सोई एका एक यानी कि अचानक जोर जोर से रोने लगी है।
वो देखिए यहाँ पे सोई हुई है और <clears throat> एकाएक अचानक से ज़ोर ज़ोर से रोने लगी है। तो देखिए आखिर ये लड़की क्यों रोई है? रोती क्यों ना मुझे नाक पर, मुझे नाक की एक नोक पर। लड़की है जो बोल रही है कि रोती क्यों ना, मैं क्यों ना रोती, मुझे नाक की एक नोक पर। काट गई थी चूहिया चूटी, चूहिया काट गई चूटी भर। तो लड़की जो है बोल रही है कि मैं क्यों ना रोती, क्योंकि मुझे नाक की एक नोक पर क्या था, चूहिया चूटी काट गई थी। चूटी का अर्थ होता है चिकोटी और नोक का अर्थ होता है वस्तु के आगे का नोकीला भाग। तो लड़की बोल रही है कि मैं क्यों नहीं रोती, मुझे नाक की एक नोक पर क्या था, चूहिया चूटी काट गई थी। सचमुच बहुत डरी चूहिया से, चूहिया से सच बहुत डरी मैं। लड़की जो है बोल रही है, देखिए ये जो लड़की है बोल रही है कि सचमुच मैं बहुत डर गई थी चूहिया से। चूहिया से लड़की क्या थी, बहुत ज़्यादा डर गई थी। खड़ी देखकर चूहिया को मैं लगी कांपने घड़ी घड़ी में। उसने जब चूहिया को देखा तो वो एक एक क्षण, घड़ी घड़ी का अर्थ होता है, मैंने आपको कठिन शब्द में लिखवाया था, एक एक क्षण, और कांपना का अर्थ होता है थरथराना। तो वो घड़ी घड़ी कांपने लगी, क्या कि एक एक क्षण कांपने लगी। सूझा तभी बहाना मुझको, मुझको सूझा एक बहाना। तो लड़की को क्या था, एक बहाना सूझा, उसके मन में एक बहाना सूझा। उसने सोचा जरा डराना चूहिया को भी, चूहिया को भी जरा डराना। उसने क्या किया है कि उसने सोचा है कि मैं भी चूहिया को डराऊं। उसके दिमाग में एक आइडिया आया है और उसने भी चूहिया को डराने की सोची। कैसे भला डराऊं उसको, कैसे उसको भला डराऊं। तो लड़की सोच रही है कि कैसे उसको डराऊं। धीरे से मैं बोली Miyaun-Miyaun Miyaun Miyaun. तो उसने म्याऊं म्याऊं की आवाज़ निकाली है। तो चूहिया देखिए यहाँ डर कर भाग गई है। तो लड़की के दिमाग में क्या आइडिया सूझा कि मैं बिल्ली की आवाज़ निकालूं ताकि चूहिया डर कर भाग जाए। तो लड़की ने क्या किया है, म्याऊं म्याऊं की आवाज़ निकाली है और चूहिया डर कर भाग गई है। कि बच्चों, इस कविता में आपने पढ़ा कि एक लड़की है जो रात में सोई है और अचानक उठकर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी है। और वो क्यों रो रही है? उसके नाक की एक नोक पर चूहिया क्या थी, चूटी काट गई थी।
इसलिए वो रो रही है। और वो सचमुच बहुत ज़्यादा क्या थी, चूहिया से डर गई थी। जब उसने चूहिया को खड़ी देखा तो डर गई और कांपने लगी। तभी उसको क्या सूझा, एक बहाना सूझा है। उसने क्या सोचा है कि मैं चूहिया को डराऊं। और उसने चूहिया को कैसे डराया है, बिल्ली की आवाज़ निकालकर Miyaun-Miyaun बोलकर उसने चूहिया को डराया है। आगे देखिए, देखिए बिल्ली कैसे रहने आई मनुष्य के संग। ठीक है, ये आपकी छोटी सी स्टोरी है कि बिल्ली कैसे रहने आई मनुष्य के संग। बिल्ली अपने मौसेरे भाई शेर के साथ जंगल में एक बड़े महल में रहती थी। बिल्ली जो थी अपने मौसेरे भाई किसके साथ, शेर उसका मौसेरा भाई था, वो जंगल में एक बड़े महल में रहती थी। लेकिन वहाँ वह खुश नहीं थी। लेकिन वो क्या थी, वहाँ खुश नहीं थी। बिल्ली जो थी वहाँ खुश नहीं थी। देखिए बहन, तो बिल्ली बोली ओ आई भैया आई, आ गई। बिल्ली बोली है कि मैं आई। तो देखिए यहाँ शेर क्या बोल रहा है, मेरे खाने का वक्त हो गया और तुमने अभी पत्तल भी नहीं बिछाई। तो शेर ने कहा है कि मेरे खाने का वक्त हो गया, तुमने पत्तल भी नहीं बिछाई। शेर कौन था? बिल्ली का मौसेरा भाई था। ओके, तो बिल्ली बोली बस अभी बिछाती हूँ। देखिए ये जो बिल्ली है यहाँ बोली है बस अभी बिछाती हूँ भैया। बिल्ली तुरंत केले का पत्ता ले आई और शेर के सामने बिछा दिया। देखिए यहाँ बिल्ली है जो केले का पत्ता लाई है और शेर के सामने क्या कर दी, बिछा दिया, उसके सामने बिछा दी है। शेर देखिए, हूँ आज मैंने भेड़िया पकड़ा था ना, वो परोसो। उसने कहा है कि मैंने सुबह भेड़िया पकड़ा था, वो परोसो। तो देखिए परोसो, आहा। देखिए यहाँ पे बिल्ली ने केले के पत्ते में भेड़िया परोस दिया है, शेर ने खा लिया, बोला आहा मज़ा आ गया। तो यहाँ पे शेर है जो भेड़िया को खाकर बोला है आहा मज़ा आ गया।
पेट भर गया बहन, साफ़ कर लो सब। हाँ भैया। देखिए यहाँ जो है शेर खाना खा, खा लिया, अपना पेट भर लिया
और बोला है बहन से कि साफ कर लो। तो बिल्ली बोली हाँ भैया। लो कुछ भी नहीं छोड़ा मेरे लिए, रोज यही होता
है। देखिए ये जो बिल्ली है उदास होकर बोल रही है कि मेरे लिए कुछ नहीं छोड़ा। शेर जो था सब कुछ खा गया था। तो बिल्ली बोली है कि मेरे लिए कुछ नहीं छोड़ा, रोज यही होता है। रोज शेर क्या करता था, जो भी उसे खाने को मिलता था सब खा जाता था और बिल्ली के लिए कुछ नहीं छोड़ता था। एक दिन शेर बीमार पड़ा और उसका हाल
पूछने बहुत से जानवर आए। देखिए एक
दिन जो था शेर बीमार पड़ा और उसका हाल पूछने के लिए जंगल से बहुत से जानवर आए हैं। जंगल में तो बहुत से जानवर रहते हैं। तो शेर जब बीमार पड़ा तो जंगल के बहुत से जानवर आए हैं शेर का हाल चाल पूछने। देखिए इस जंगल के सब जानवर आए हैं शेर से पूछने। बिल्ली ने जानवरों का स्वागत करने के लिए हर एक से बात की। बिल्ली ने क्या किया कि जानवरों का स्वागत करने के लिए हर एक एक जानवर से बात की। लेकिन ठीक क्या आगे देखिए, लेकिन ठीक तभी बहन नाश्ता बनाकर सबको दो, जाओ जल्दी करो। देखिए यहाँ पे जो शेर है उसे क्या बोला है बिल्ली से, उसने बोला है बिल्ली से कि नाश्ता बनाकर सबको दो। जो जंगल से बहुत सारे जानवर आए थे उन्हें नाश्ता बनाकर बिल्ली से उन्हें नाश्ता देने के लिए शेर कह रहा था। भैया घर में तो भैया घर में आग तो है ही नहीं। बिल्ली है जो बोली है भैया घर में आग नहीं है, तो जाओ आदमियों की बस्ती से सुलगती लकड़ी ले आओ, भागो। देखिए यहाँ पे जो शेर है उसने क्या किया है कि बिल्ली से बोला है कि तो जाओ आदमियों की बस्ती से सुलगती लकड़ी ले आओ, भागो। सो बिल्ली भागी, झाड़ियों और पत्थरों को फलगाती हुई गांव में पहुंची। देखिए यहाँ बिल्ली भागती हुई झाड़ियों और पत्थरों को क्या करते, फलगाती हुई गांव में पहुंची है। क्या लेने के लिए, तो सुलगती लकड़ी। देखिए यहाँ कुछ बच्चे खड़े हैं, उन्होंने बिल्ली को देखा तो क्या बोले, वहाँ देखो। उन्होंने बच्चों ने बिल्ली को दिखा, एक एक लड़की ने एक लड़के से, देखिए ये जो लड़की है इसने इस लड़के को दिखाया है, वहाँ देखो, किसको दिखाया है? तो बिल्ली को। जो बिल्ली आ रही है तो इस लड़की ने इस लड़के से कहा है वहाँ देखो, बिल्ली को देख, बिल्ली को डरो नहीं, हम तुम्हें कुछ करेंगे नहीं। इन बच्चों ने बिल्ली से कहा है, इन बच्चों ने कि डरो नहीं, हम तुम्हें कुछ नहीं करेंगे। कितनी मुलायम और रेशमी बच्चों जो हैं, ये जो बच्चे हैं बिल्ली से बात कर रहे हैं और उनके साथ खेल रहे हैं। कितने मुलायम और रेशमी। देखिए यहाँ आगे देखिए, जिस काम से बिल्ली आई थी उसे भूल कर बहुत देर तक बच्चों से लाड़ करवाती रही। देखिए बिल्ली जो थी जिस काम से आई थी, बिल्ली क्या लेने आई थी? सुलगती लकड़ी लेने आई थी। लेकिन इतने सारे बच्चों के बीच में वो भूल गई कि वो क्या लेने आई थी और बच्चों से लाड़ करवाने लगी, उनके साथ खेलने कूदने लगी, उनसे बातचीत करने लगी, लाड़ करवा रही थी, प्यार, सब बच्चे उनसे प्यार कर रहे थे, बात कर रहे थे। मुझे कभी किसी ने, किसी से इतना प्यार नहीं मिला था। जो बिल्ली है वो क्या बोली है इन बच्चों से कि मुझे कभी किसी से इतना प्यार नहीं मिला था। क्या नहीं मिला था? प्यार। क्योंकि जो बिल्ली थी वो अपने मौसेरे भाई शेर के साथ जंगल में रहती थी और उसे किसी से इतना प्यार नहीं मिला था। बिल्ली सोचने लगी, बिल्ली क्या, बिल्ली सोचने लगी कि मुझे कभी किसी से इतना प्यार नहीं मिला था कि अचानक जोर की गरज से जंगल कांप उठा। अचानक जो सा शेर गरजा, शेर चिल्लाया। देखिए यहाँ पे देखिए शेर यहाँ पे गरजा है। यह शेर की दहाड़ थी। क्या थी? शेर की दहाड़ थी। शेर चिल्लाया, हाय रे मुझे <clears throat> देखिए हाँ तो हाय रे मुझे सुलगती लकड़ी ले जानी थी, मैं भूल कैसे गई। बिल्ली जो है उसे अचानक याद आया, जब शेर ने चिल्लाया जोर से तो उसे अचानक याद आया कि हाय रे मुझे तो सुलगती लकड़ी ले जानी थी और मैं भूल गई। बिल्ली एक घर में घुसी और एक सुलगती लकड़ी उठाकर झाड़ियों और पत्थरों को फलगाती हुई भागी। देखिए बिल्ली तुरंत उठी है और एक घर में घुसी है और सुलगती लकड़ी उठाकर भागी है। अच्छी गर्जन, अचानक फिर वही डरावनी गर्जन हुई। फिर शेर चिल्लाया, फिर शेर ने जोर से दहाड़ा और कांपती बिल्ली ने शेर को देखा जिसकी आंखें गुस्से से लाल हो उठी थी। देखिए यहाँ पे जो शेर है एकदम गुस्से से उसकी आंख लाल हो गई थी।
और बिल्ली यहाँ सुलगती हुई लकड़ी लेकर आ गई है। वह इतनी डर गई कि उसने जलती लकड़ी उसके पैरों के पास गिरा दी। देखिए, शेर जब चिल्लाया था तो बिल्ली इतनी ज़्यादा डर गई थी कि उसने क्या किया, डर की वजह से शेर के पैरों के पास सुलगती हुई जो लकड़ी उसने लाई थी वो गिरा दी और कूदती हुई वापस गांव भागी। और कूदती हुई कहाँ भागी? वापस गांव। देखो बिल्ली वापस आ गई, ज़रूर शेर ने उसे बुरी तरह डरा दिया है। देखिए, ये जो बच्चे हैं जिस उस समय बिल्ली के साथ खेल रहे थे, उन्होंने बिल्ली को आते हुए देखा तो कहा कि देखो बिल्ली वापस आ गई, ज़रूर शेर ने उसे बुरी तरह डरा दिया है। हाँ हमारे पास रहो। देखिए यहाँ पे बिल्ली आई है तो बच्चे बोल रहे हाँ हमारे पास रहो नन्ही मुन्नी, वापस मत जाओ, नहीं जाओगी ना? तो सारे बच्चे बिल्ली से पूछ रहे हैं कि वापस नहीं जाओगी ना, हमारे पास रहोगी ना? तो बिल्ली बोली है नहीं, कभी नहीं। देखिए ये जो बिल्ली है बोली है नहीं, कभी नहीं, मैं वापस नहीं जाऊंगी। और इस तरह से बिल्ली मनुष्य के संग रहने लगी और बिल्ली जो थी मनुष्य के संग रहने लगी। ठीक है, thank you.